chemistry में तो आसानी से नंबर आ जाते हैं। अगर आपने भी ये लाइन कभी सुनी हो तो भूल जाइए, अब नहीं आएँगे। अब chemistry में आसानी से नंबर नहीं आएँगे। अगर नहीं बिलीव हो रहा है तो अभी जो बच्चे जस्ट पास आउट हुए हैं आपका बैच जो, किसी से भी मार्क्स पूछ लीजिए, मेजोरिटी के मार्क्स chemistry में फिजिक्स से भी कम हैं, कम नंबर आए हैं, chemistry में आसानी से नंबर नहीं आए। क्यों नहीं आएँगे, क्या रीजन है और क्या किया जाए मार्क्स इंप्रूव करने के लिए, ये मैं बताऊँगा इस वीडियो के अंदर। So don't forget to like the video and subscribe the channel if you have not done yet. Let's start. देखिए, बेसिक सा रीजन है, बेसिक सा रीजन है कि नंबर क्यों नहीं आएँगे। ये है आपके सामने syllabus, ठीक है। ये जो है ये ओल्ड syllabus है, पुराना syllabus, और ये है नया syllabus. आपको इनमें कोई डिफरेंस दिख रहा है क्या? जी, सबसे पहला डिफरेंस ये दिख रहा होगा कि जी पहले जो थे वो 16 चैप्टर्स थे, अब सिर्फ 10 चैप्टर रह गए हैं। तो ये तो आसान है, ये मुश्किल कहाँ है, ये तो आसान है। अरे नहीं, यही तो स्कैम है। जरा ध्यान से देखिए एक बार फिर से, जो चैप्टर्स डिलीट हुए हैं कौन कौन से? सॉलिड स्टेट, उसके बाद surface chemistry, general principle of extraction of elements, metallurgy, P block elements, उसके बाद polymer and chemistry in everyday life. यही तो सबसे आसान चैप्टर थे। इन चैप्टर की वेटेज करीब करीब 30 मार्क्स के आसपास बैठती थी। तो twenty five to thirty out of seventy तो सबके ही आते थे, सबके आते थे, ठीक है। इसीलिए chemistry में स्कोर करना आसान था। कुछ भी नहीं है इन टॉपिक्स के अंदर, ये इतने आसान चैप्टर थे, पूछिए मत, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, कौन सी विटामिन की कमी से कौन सी बीमारी होती है, chemistry इन एवरीडे लाइफ, खैर वो तो बायोमोलिक्यूल्स में है। chemistry इन एवरीडे लाइफ के अंदर हम मेडिसिन, पॉलीमर, मेडिसिन वगैरह के बारे में पढ़ते थे, सोप डिटर्जेंट के बारे में पढ़ते थे। पॉलीमर्स आसान चैप्टर है, non biodegradable, biodegradable, addition polymer, PVC, bakelite, rubber, ये सब अलग टॉपिक देख के आपको लग रहा होगा these were the scoring and most scoring chapters. ये अब syllabus में नहीं है। The second thing which is to be noted, P block element नहीं है syllabus में, इनऑर्गेनिक chemistry नहीं है। बहुत ही आसान क्वेश्चंस आया करते थे इसमें से। तो अब सारे इजी चैप्टर्स गए, अब बचे हैं 10 डिफिकल्ट चैप्टर्स। इन 10 डिफिकल्ट चैप्टर्स में से पेपर बनेगा, पहली बात। दूसरी बात, इन क्योंकि चैप्टर्स कम हो गए हैं तो हर एक चैप्टर की वेटेज बढ़ गई है। फॉर एग्जाम्पल बायोमोलिक्यूल पहले तीन से चार नंबर का आया करता था, अब सात नंबर का आएगा, पता नहीं क्या ही पूछेंगे। हर एक लाइन से क्वेश्चन बनेगा, जो भी चीज आप छोड़ेंगे वही एग्जाम में आएगा। मॉरल ऑफ द स्टोरी, तरीके से पढ़ाई कर लेना इस बार। सिर्फ दस चैप्टर हैं, हर चैप्टर की वेटेज करीब करीब सात नंबर है एज एन एवरेज। एक चैप्टर छोड़ोगे दस परसेंट नंबर गए सीधे आपके, दो चैप्टर छोड़े चौदह पंद्रह परसेंट नंबर तो आपके वैसे ही कम हो गए। So now it will be, अगर लेट्स अगर एक मैं बोलूं आपकी एक एवरेज पेपर भी बनेगा तो वो एवरेज पेपर भी डिफिकल्ट चैप्टर्स में से बनेगा, तो डिफिकल्ट चैप्टर्स में से एवरेज क्वेश्चंस भी खतरनाक होते हैं। अच्छा, एक और नोटिस करने वाली बात यह है कि सॉल्यूशंस इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री केमिकल काइनेटिक्स में होते हैं न्यूमेरिकल्स, हेलो एल्केन्स और ये सब हैं अपनी ऑर्गेनिक chemistry, ठीक है। और ये अपने तीन बनते हैं फिजिकल, इनऑर्गेनिक के नाम पे दो चैप्टर्स रह गए हैं। रटने वाला कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है रटने वाला। किसी को लगता हो कि मैं रट लूंगा, भूल जाइए। ऑर्गेनिक आप रट नहीं सकते, आपको पता ही है। सॉल्यूशंस इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री केमिकल काइनेटिक्स में से न्यूमेरिकल आएंगे, क्या ही रट लोगे। डिफिकल्ट रहेगा हमेशा। अच्छा, ये तो डरने वाली बात हो गई। सोल्यूशन क्या है इसका, क्या किया जाए? कुछ नहीं करना है, जो वीकनेस है वही पावर है। पावर क्या है? दस चैप्टर्स हैं, दस चैप्टर्स हैं सिर्फ, है ना। डिफिकल्ट है तो होने दो, दस ही तो है। एक महीना भी अगर मैं दो चैप्टर्स लाइक पंद्रह दिन बीस दिन भी अगर एक चैप्टर पे दे दूंगा ना अपना, तो काम आसान हो जाएगा। देखिए सबसे ज्यादा मतलब अब जो आपको फोकस करना है वो करना है इन तीन चैप्टर्स पे, ठीक है। Solutions, electrochemistry, chemical kinetics, numerical आएंगे, बट उसके बावजूद numericals are easier than the questions of organic chemistry. ये तीन चैप्टर पहले आप करना, आपके करीब करीब इक्कीस मार्क्स हैं इन तीन चैप्टर्स को मिला करके, ठीक है। उसके बाद आप अमाइंस एंड बायोमोलिक्यूल टारगेट करेंगे, इसके भी आपके आ, करीब टेन टू फिफ्टीन मार्क्स हैं, आप फोर्टीन मान लीजिए एज एन एवरेज, तो आपके थर्टी फाइव मार्क्स, फिफ्टी परसेंट। बाकी बचा हुआ जो फिफ्टी परसेंट पेपर है वो आएगा भैया, उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, वो तो है जो भी है भयंकर ये वाले। तो आपको अगर मैं फिर भी अभी बताऊं किस किस मतलब स्कोरिंग और डिफिकल्टी लेवल क्या है, तो भाई डिफिकल्टी लेवल में सबसे आसान में आएंगे आप, मतलब अगर आप बोलना चाहें तो एक तरीके से पहले सोल्यूशन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री केमिकल काइनेटिक्स करना, उसके बाद आप करना ये।
amines and biomolecules. Number three पे आप आना डीएनएफ ब्लॉक एंड कोऑर्डिनेशन पे। और फिर ये जो तीन चैप्टर्स हैं ना, ये जो तीन चैप्टर्स हैं, ये तो हैं असली का खेल इन्हीं के अंदर है। तो इस सीक्वेंस में आप कर लीजिए सॉल्यूशंस, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, केमिकल काइनेटिक्स आप कर सकते हैं, टाइम लगेगा लेकिन अगर एक बार आप कर लेंगे आप एक्सपर्ट हो जाएंगे। अमाइंस एंड बायोमोलिक्यूल्स इजी है, DNF block and coordination compound भी इजी है। मेन चैलेंज है चार चैप्टर, तीन चैप्टर्स में। तो फिर से मैं एंड करता हूं विद द सेम स्टेटमेंट, तरीके से पढ़ाई कर लेना इस बार, हल्के में मत ले लेना ऑर्गेनिक chemistry, अ, chemistry को इस बार। रिजल्ट पूछ लीजिए अपने सीनियर्स का कैसा है chemistry का, same is going to be this year only. अगर पढ़ोगे आसान है दस चैप्टर्स, अगर नहीं पढ़ोगे हल्के में लोगे तो याद रखना ये दस डिफिकल्ट चैप्टर्स हैं, कुछ भी आसान नहीं बचा आप chemistry में। Thanks for watching and, uh, don't forget to subscribe the channel, और वीडियोस chemistry की ऐसे ही आती रहेंगी। थैंक्स।